हेलो स्टूडेंट्स वैलकम बैक टू प्रग्या बेसिके जुके सन आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे एडवर्टाइजमेंट राइटिंग जो की राइटिंग स्किल में बेस्ट है एडवर्टाइजमेंट राइटिंग ठीक है एडवर्टाइजमेंट राइटिं उसका definition क्या है, उसका classification क्या है, उसका कितने category होते हैं, लेकिन हम लोग को कौन सी advertisement के बारे में prepare होना है, ठीक है, मतलब paper based जो advertisement है, हम लोग के paper में क्या आने वाला है, इसके बारे में भी हम लोग discuss करने वाले हैं, सबसे पहले मैं बताना चाहूंगी कि advertisement कुछ भी नहीं है, बस इसको हम लोग एक बोल सकते हैं, play of words, ठीक है, यह words का play है, यानि कि words वो हम लोग के सामने इतने सुंदर तरीके से हम लोग के सामने paste किया जाता है, कि हम लोग उसमें attract हो जाते हैं, ठीक है students, जैसे आप लोग ने भी देखा होगा है, टीवी में, रेडियो में, मैगजीन मे सीने में, निूज पेपर में, यह सब में हम लोग को add दिखते हैं, advertisement, जैसे हम लोग कभी movie देखते हैं, या कुछ भी, आजकल mobile में भी add दिखने लग गए हैं, ठीक है, तो यह जो advertisement में, advertisement है, तो यह क्या है, यह play of words है, वोड्स को हम लोग के पास इतने अच्छे तरीके से paste किया जाता है ताकि हम लोग उसके बारे में जानने के लिए और उत्सुख हो सके ठीक है तो एडवर्टाइजमेंट आखिर बनाया क्यों जाता है स्टुडेंट्स क्योंकि अभी जो मैं बताई कि यह जो विजिटर है जो विवर है उन लोग को एटेंशन को एट्रेक्ट कर सक मैंजेंगे लेकिन कैसे बताएंगे मार्केट में अविलिवाल है औरके एक अडवर्टाइजमेंट के थुरू ठीक है टीवी में उनेंग प्रकार के toy inexpensive जैसे live boy soap का हो गया डिटॉल का हो गया उसके बाद में all out हो गया ठीक है तो all out मैं कैसे आप लोग बोलते हैं न all out मच्छरों का यमराज ठीक है तो ये सब words को इतने अच्छी तरीके से सजाया जाता है कि हम लोग के जुबान में words आ जाते हैं हम लोग उसको जान लेते हैं एक एट्रेक्ट कर सके प्यूपल को ठीक है और यह इसको हम लोग एक important टूल भी मान सकते हैं for promoting sales and services जैसे for example मैं एक coaching center खोली हूं तो उसके बारे में लोगों को अगर बताना है तो मैं advertisement करूंगी उसका ठीक है तो advertisement ऐसे simple language में अगर लिख दूंगी simple sentence लिख दूंगी तो कोई इ इतना अच्छे तरीके से मतलब लोगों के सामने पेश करना है words को ताकि हाँ उन लोग को लगे कि हाँ इसके अंदर कुछ होगा ठीक है तो उन लोग मेरे तक पहुंचे ठीक है आप लोग समझ सकते हो कि advertisement क्या होता है तो बढ़ते हैं आगे और advertisement के definition देख लेते हैं actually advertisement होता प्रपर्टी, household goods, vehicles, etc. It is very important tool for sales and promotion जैसे कि मैं आप ही बताएं कि ये क्या है एक announcement है इसके लिए announcement है कि advertise करने के लिए हैना लोगों को बताने के लिए एक announcement है क्यों बताएंगे लोगों को कि property को अगर आपको बेचना है खरीदना है household goods को बेचना है या खरीदना है वाइकिल् हम लोग किस के थूरू जानते हैं हम लोग एड के थूरू जानते हैं ठीक है तो इसको इसलिए हम लोग important tool मान सकते हैं for sales and promotion के लिए लेकिन advertisement two categories में होते हैं एक classified advertisement और एक commercial advertisement जिसको की हम लोग display भी बोलते हैं लेकिन students आप लोगों को घबराने की ज़रुरत नहीं है ये दो प्रकार का advertisement में जो बता रही हूं इसमें से आप लोग का बस एक ही टाइप का आएगा जो कि है classified और यह एकदम सिंपल है मैं कई बार students को देखती हूं कि उन लोग का option में आता है ना notice writing या advertisement writing तो students ज्यादा तर notice writing लिखना पसंद करते हैं लेकिन मैं कहूंगी कि advertisement में लिखन उतना ही important है उतना ही easy है मैं कह सकती हूं उतना ही easy है जितना की notice writing तो आप लोग इसको भी attempt कर सकते हैं अगर इसका एक fixed format होता है और वो format के बारे में अगर हम लोग को पता चल गया तो हम लोग उसी के हिसाब से अगर लिख देंगे तो max हमारा अच्छा आता है ठीक है तो आ तो classified advertisement में जो होता है वो क्या होता है placed by individual यह एक individual के द्वारा place किया जाता है ठीक है जैसे मैं हो गई आप हो गई कोई भी उसको add के रूप में दे सकता है लेकिन जो commercial advertisement है वो क्या होता है एक group के द्वारा एक organization के द्वारा एक manufacturer के द्वारा उसको दिया जाता है ठीक है और classified advertisement अगर न्यूश्पेपर पड़ते होंगे तो उसमें एक पेपर मैं एड़ दिखता है ना जो 30 आवश्यकता यह सब दिखता है ना तो उसमें एक जैसे आप देखेंगे एक प्रहपों सबक्तितार थाई का ठीनिक gj आडवाटाइजमेंट भी बोलते हैं ठीक है यह देखने में सौट है जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि नीचे में दोनों का एक्जामपल भी दी हूँ ठीक है तो यह जो यह दोनों में आप लोग को यह डिफिरेंस ना जरा रहा है स्टुडेंट्स यह छोटा है ना कौन स से ज्यादा स्पेस का जड़रत होगा ठीक है और यह इसमें देख सकते हैं आप लोग जो क्लासिफाइड एडवर्टाइजमेंट है उसमें मैं एक ही प्रकार का फॉंट का यूज की हूँ लेकिन कमर्सियल में क्या है उसको थोड़ा सा बड़ा थोड़ा सा किया जाता है यह शॉट होता है ब्रीफ होता है ठीक है जैसे फॉर एक्जमपल इसमें मैं लिख हूँ फ्लैट एवेलिबल फॉर रेंट गूड एकोमोडेशन प्राइम लोकेशन जो भी आप लोग का जो भी प्रपर्टी है जो भी आपका सामान है जो भी आपका अगर कु तो सामने वाला एट्राक्ट होगा ठीक है तो इसमें आप लोग देख सकते हैं कि यह जो क्लासिफाइड है है ना कमर्सियल में आप लोग को बताने के लिए बस यहां एक्जमपल दी हूँ लेकिन एक्च्छल में हम लोग क्या डिल करेंगे क्लासिफाइड एडवर्टाइ आप कौन सी क्लास को देना पसंद करते हैं कितने रेंट रखना पसंद करेंगे आप लोग के पास अगर फ्लेट है कितना रेंट है अगर कोई भी ऐसा व्यक्ति है जो कि इसमें आना चाहता है तो यह नंबर में आप कॉंटेक्ट कर सकते हैं इसलिए आप कॉंटेक्ट टू लेट वांटेड एड़ सेटरा मतलब जब हम लोग एडवर्टाइजमेंट लिखना स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले हम लोग क्या लिखेंगे कैटेगरी लिखेंगे कौन सी कैटेगरी में यह एड़ आता है ठीक है जैसे आपका फॉर सेल यानि कि आप कुछ बेचना पड़ेगा वंटेड यानि कि आपको कुछ चाहिए जॉब चाहिए तो आप वंटेड के नीचे लिखेंगे ऐसे ग्रूप्स होते हैं ठीक है पहले क्या करना है आपको कैटेगरी मेंसोन करना है गीब ओल नेसेसरी डिटेल्स इन पॉइंट्स यूजिंग कमा जयानि कि कमा का प्रयोग करते हुए आपको नेसेसरी डिटेल्स देना है ठीक है नेसेसरी डिटेल्स का मतलब यह नहीं है कि इतना लंबा चोड़ा आपना सेंटेंस लिख लिए या पेरेग्राफेक लिख लिए नो गीब इंपोटेंट इंफोर्मेशन उली खाली आप लोग को सेंटेंस जैसे मैं आपको बताईएंं ना की नहीं लिखना ठीक है अफ्रेज में लिखना और कॉमा से सेप्राइटेड है separate करना है put the matter in box जैसे notice में हम लोग box के अंदर रखते हैं notice को ठीक उसी प्रकार इसको भी हम लोग को एक box के अंदर में रखना जरूरी है और उसमें हम लोग क्या करेंगे अपना contact address दे सकते हैं telephone number भी दे सकते हैं या अपना email address भी दे सकते हैं अब आएए देखते हैं important classified advertisement कौन-कौन से actual होते हैं देखिए मैं यहां पर situation vacantly क्यों situation wanted sale and purchase to let lost and found travels and tours matrimonial इसके अलब ही बहुत सारे हैं लिख ठीक है लेकिन exam point of view के दरिश्टी कोंड से exam point of view से आप लोगों को इतना ही बस practice अच्छे से करना है ठीक है इतना आपका practice हो जाएगा तो आपका काम हो जाएगा तो आज इस वीडियो में हम लोग deal करेंगे only situation vacant and situation wanted situation vacant मतलब क्या होता है students जैसे for example मैं एक office खोली हूँ ठीक है तो office खोल देने से नहीं होता है उसमें काम करने के लिए लोग भी तो चाहिए मेरे को ठीक है इसे situation में हम लोग कौनसी category में रखेंगे अपना एड को situation vacant vacant यानि रिक्त खाली है ना मेरे पास job है मैं लोगों को provide करना चाहती हूँ तो मैं किस प्रकार से लिखूंगी देखो यहां पर लिखा है situation vacant ABC global company wanted female receptionist यहां पर देखो सबसे पहले क्या लिखा है पहले तो category लिख द का नाम लिखना है क्या लिखेंगे name of the organization क्या है अमारा ABC global company है क्या चाहते है wanted female receptionist आपनों male या female को prefer भी कर शकते हो है और कौनसी पोस्ट है यह receptionist का पोस्ट है age group कितना है इसका 25 to 30 है must be graduate अब इसका क्या है qualification जो भी बंदा इसको apply करेगा ओ इतना qualification तो उसके पास होना ही चाह चाहिए कौनसी qualification होगा graduate होगा और pleasing personality होगा उसके पास computer literate होना चाहिए from an accounting background ठीक है यह receptionist है तो accounting background उसका होना चाहिए minimum 3 years experience और मैं इसको मैं यहाँ पर experienced person को prefer कर रहे हूं तो उसको भी मैं यहाँ पर add कर दी salary negotiable यहाँ पर salary pay scale नहीं दिया हुआ है ठीक है आपको पेस्केल भी लिखना है पेस्केल यहाँ पर salary negotiable का मतलब क्या होता है negotiable यानि की जैसे for example मैं receptionist के लिए सपोज 10,000 रखी हूं सपोज ठीक है मैं mention नहीं की हूं लेकिन जो सामने वाला बंदा है अगर वो मेरे पास आता है सरी आती है और उसको मेरे को पसंद आता है ठीक है तो 10,000 मैं करने के लिए राजी नहीं होती है सपोज तो मैं उसको बोलके 11,000 यानि की मेरा salary बढ़ा भी सकती हूं उसको negotiable लिखती है उसके बाद है email address ठीक है तो ऐसे ही आप लोंको एक box बनाना है category लिखना है name of the organization लिखना है कौन सी post के लिए है कितना post है age group आप क्या चाह यह सब के बारे में छुटे-छुटे आपको फ्रेज में details लिख देना है और अगर ऐसे व्यक्ति जो इस post के लिए लायक है तो आप मेरे को email address या phone number में contact कर सकते हूं ठीक है ऐसे आप लिख सकते हैं यह तो हो गया situation vacant situation vacant मतलब क्या है मेरे पास job है मैं add publish कर रहे हूं लेकिन situation wanted इसका just opposite है मैं job seeker हूं ठीक है मैं ऐसे ऐसे qualified हूं मेरे पास इतना qualification है और मेरे को इस area मैं ऐसे job चाहिए तो जो job provide करेगा वो इसको देखेगा और मेरे को call करेगा ठीक है तो आए इसको अच्छे से समझ लेते हैं situation wanted it is given by a job seeker himself मैं बोली ना जो job seeker है जिसको job चाहिए वो ह कि इसको लिखेगा या add publish करेगा qualification experience ओपना qualification लिखेगा एज कितना है लिखेगा जेंडर लिखेगा कौन सी job के लिए ओफीट है ओ लिखेगा हना minimum salary ओए सेप्ट क्या करता है उसको भी लिख सकता है और अगर इतना available है तो आप नीचे यह number पे या एड्रेस पे आप contact कर सकते हूँ ठीक है यह है आपका situation wanted मतलब आपको जब चाहिए आप job ढूंड रहे हैं तो आप इसमें ऐसे एड्र लिख सकते हैं जैसे इसमें मैं लिखी हूँ ए फर्स्ट क्लास बी टेक सिविल इंजिनियर फ्रम गुरु घांसिदास उनिवर्सिटी 6A job in and around राइपूर उनिवर्सिटी से पास आउट है सीख से जाब उसको जाब चाहिए कहां पर कौन सी लोकेशन में रायपूर के आसपास है प्रेजेंट ली वर्किंग हुई थे प्राइवेट फॉर्म इन रायगाड और और अब क्या कर रहा है अभी फिलहाल ओ रायगाड में पोस्टेड है सेलेरी एक्सपेक्टेड थाटी थाउजन यानि कि अगर थाटी थाउजन सेलेरी मिलेगा तो भी मैं ओ जाब के लिए अपलाई करूंगा ठीक है प्लीज कॉन्टेक्ट एक्स वाई जेड इमेल एटरेस भी दिया हुआ है उन्होंने ठीक है तो ऐसे आप लोग लिख सकते ह कि आपके पास जो जो क्वालिटी है उसको आपको बस मैंसौन करना है ठीक है और एक एक्जामपल आप देख लेंगे यूर राज सर्मा ओफिस इंचार्ज ऑफ आरके इंडॉस्ट्री भिलाई यूर कंपनी नेट्स एकाउंटेंट देखो इसमें आप राज सर्मा हो आप सम्दूरी इंडॉस्ट्री का यह नाम है फिलाई में तो इसके लिए आपको आपको एड़ लिखना है तो जी लिखेंगे सिचौेशन सबसे पहले क्या है सिचौेशन करके कंटर करेंगे कौन शी पोस्त के लिए am एकाउंटेंट, ठिक है? पोस्ट थ्री यानि कि तीन पोस्ट के लिए एकाउंटेंट है खाली for a required leading कंपनी आर्के इंडस्ट्री आओ यहाँ पर हम लोग नेंम आप नप लिख दिय पहले टाइप लिख दिय फिर नेम आप पोस्ट लिख दिये कितने पोस्ट खाली है उसको भी मेंसन कर दिए कौन सी इंडॉस्ट्री कौन सी कम्पनी का नाम यानि कि नेम अब दो और्गनाइजेशन भी उसमें लिख दिए एप्लीकेंट शुर्वी वेल एक्सपिरियंस्ट एज ग्रूप 32-35 यानि कि एज ग्रूप भी यहां पर मैं मेंसन कर दिए हूं वेल एक्सपिरियंस्ट होना चाहिए हना साउंड नालेज ऑफ फाइनन्स टेली एड टैक्सेसन इसको मैं है आइलाइट करके इसलिए लिखूँ क्योंकि यह रहना बहुत ही ज़रूरी है उसके पास फाइनन्स का साउंड नालेज अचाहिए क्योंकि एकांटन्ट के लिए प डॉकुमेंट्स और जियो भी बंदा इस पोस्ट के लिए इंट्रेस्टेड है तो इंटर्वी के लिए आ सकता है ठीक है कब आएगा 20 अक्टुबर इसको भी आप लोगों को मेंसन करना है ठीक है फर फर्दर इंफर्मेशन कांटेक्ट मिस्टर राज सर्मा अफिस इन अगर इसके अलावा भी आप लोगों को और कुछ जानना है इसके बारे में तो आप कॉंट्रेट कर सकते हैं मिस्टर राज सर्मा जोकी अफिस इन चार्ज है आरकी इंडॉस्ट्री का ठीक है तो ऐसे करके हम लोग जो एडवन्टाइजमेंट है सिचुएशन वेकेंट हो स को लिख सकते हैं ठीक है स्टुडेंट्स आई होप आप लोगों को थोड़ा बहुत समझ आ गया होगा आप वीडियो को एक बार नहीं बार बार देखिए उसको बार बार सुनिए बार बार लिखने की प्रैक्टिस कीजिए ताकि आप लोगों का जो कॉंसेप्ट है ओ क्लि सब्सक्राइब कर देना और बैल आइकन को भी प्रेश करना ताकि आप लोगों को लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे ठीक है स्टुडेंट्स और फेमली फ्रैंट्स के साथ से और भी कर देना ठीक है मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ठीक है तब तक और नेक्स्ट वीडियो में एक बार बताना चाहूंगे नेक्स्ट वीडियो में हम लोग जो मैं और बताई थी ना मैट्रिमोनियल था हाना सेल्स और सर्विस था यह सब के बारे में हम लोग फिर दिखेंगे ठीक है उसके बारे में अगर आ जाएगा तो एड कैसे लिखेंगे हैना तो तब तक के लिए टेक क्यार बाई स्टूटेंट्स थैंक यू